मनोज पाटिल के समर्थन में अब हिंदुस्तानी भाव भी मैदान में उतर चुके हैं। उन्होंने सीधी तोर पर साहिल खान को फेक आइकन कहते हुए कड़े शब्दों में चेतावनी दी है। और बताया कि तकरीबन एक महीने पहले मनोज पाटिल ने भाव से फोन पर मदद मांगी थी। और अब हिंदुस्तानी भाव ने मनोज पाटिल को समर्थन देते हुए उनके तबियत के लिए चिंता ज़ाहिर की है। और उन्होंने यह भी कहा कि एक बार मनोज पाटिल ठीक हो जाएं फिर वो उनके साथ लाइव आकर कुछ पॉलिटीशियन्स का भी परदाफाश करेंगे। जिन्होंने मनोज का साथ ना देते हुए साहिल खान को समर्थन दिया था। आईए सुनते हैं इसके अलावा हिंदुस्तानी भाव ने और क्या कुछ कहा है। मांच साला, सपोड करा। आणि आश्या फेक आइकोन चे भाव हाँ। माजा पूर्ण सपोड आहे मनोज पाटिल वरुबर आणि जेवडे पन अपले देशा साथी बोडी बिल्डिंग करताथ। देशा चे नाव रोशन करताथ। या सरवान्ना माजा सपोड आहे। फिर से मनोज पाटिल या उसके जेश से किसी को भी तकलिफ देने की कुशिश किया। तो मालूम ना। जरा भी तकलिफ किसी को देना नहीं। क्योंकि इसके पहले भी बहुत सारे लोग मेरे पास आये थे। बोडी बिल्डिंग के। जिनको बहुत बुरी तरह टॉचर किया था। मगर गलती उनकी भी है। उसके बाद वो वापस मेरे पास आये नहीं। क्योंकि वो इतना पैसे के जोर पे और पावर के जोर पे उनको इतना डरा देता है। कि इन लोग बच्चे डर जाते। डरने की जरुवत नहीं। इदर बेटा है। तुमारा भाव। मैं हूँ तुमारे साथ। और देखो अभी इसका तब्यत कब ठीक होता है। कब नहीं। देखता हूँ मैं। और इसके साथ भी एक लाइब वीडियो आऊँगा। क्योंकि इसने भोच सारे इसे लोगों का नाम मेरे को बताया। कि इनके पास गया मदद के लिए। इनके पास गया में मदद के लिए। और उन्होंने उनको ये बोला उसको कि किदर भी जा कुछ उखाण नहीं पाएगा उसका। हां। उसका नहीं ये पॉलिटीशन है ना। जिसने इसको बोला तेरी भी मारूंगा मैया। तुमको सपोर्ट करना चाहिए वो बच्चे को छोड़के तुम उसको बोलते कि इदर भी जा कुछ आएगा। इदर बेटा है। मैं देखता हो कि इसको इंसाफ कैसे नहीं मिलता है। हां। वो पॉलिटीशन का भी नाम बताने वालों बोच चल दी। मनोच पटिल के साथ एक वीडियो बनाऊंगा। और इन लोग को जितने भी है ना मेरा पूरा सपोर्ट है। इससे डरने का ने बिंदास रहो। भाई है तुम लोग के साथ।